स्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं scholarship के बारे में, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने अभी तक scholarship वाला फॉर्म जो है वो नहीं भर पाए हैं। किन्हीं का तो अभी तक एडमिशन ही नहीं हुआ है जिसके कारण वो अपना फॉर्म भर पाएंगे, नए कॉलेज में नामांकन ही नहीं करा पाए हैं। किसी का तो यानी कि कॉलेज ही बंद है जिससे कि वो अपने कॉलेज में जो है बोनाफाइड सर्टिफिकेट में सिग्नेचर नहीं करा पा रहे। तो इस तरीके से सभी लोगों का जो प्रॉब्लम्स आ रहा था, बहुत लोगों ने जो फॉर्म को नहीं भरा था, कोई फाइनल सबमिट नहीं किया था। तो इस तरीके से प्रॉब्लम को देखते हुए यहाँ पर जो nsp के द्वारा यहाँ पर जो है डेट को बढ़ा दिया गया है। अब जो इनकी अंतिम तिथि रखी गई है 30 नवंबर 2020 कर दिया गया है। पहले जो इनकी अंतिम तिथि थी 31 अक्टूबर 2020 थी, लेकिन अब आप लोगों के पास जो है एक महीने का समय है। अगर आपने अभी तक scholarship के लिए ऑनलाइन आवेदन नहीं किया है तो आवेदन कर दीजिए, या कोई भी फॉर्म में अगर आपका गलती है, त्रुटि है तो आपके पास एक महीने का समय है, आप उनको जो सुधार कर सकते हैं। जब आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे और यहाँ पर नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको देख पा रहे हैं कि स्कीम दिया हुआ है, सेंट्रल स्कीम, और यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटीज अफेयर वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे, नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए डेट को यहाँ पर देखिए बढ़ा दिया गया है। अब देखिए कर दिया गया है 30/11/2020, यानी कि यहाँ पर जो है 30 नवंबर तक आप लोग यहाँ पर जो online apply कर सकते हैं। और वही देखिए यहाँ पर डिफेक्टिव के लिए भी डिफेक्टिव वेरीफाई, यानी कि जिनका फॉर्म डिफेक्टिव हो चुका है तो वे क्या करेंगे, यहाँ देख पा रहे हैं कि 15/12/2020 यानी कि 15 दिसंबर तक अपने फॉर्म को जो है सबमिट कर देंगे। और यहाँ पर इंस्टीट्यूट वेरिफिकेशन के भी यहाँ पर देख पा रहे हैं कि डेट को बढ़ाया है, जो कि यहाँ पर 15 दिसंबर 2020 तक अपने इंस्टीट्यूट में जाकर के जो है अपना फॉर्म जो है वेरीफाई करा सकते हैं। तो देख पा रहे हैं यहाँ पर जो डेट को करीब एक महीना यहाँ पर जो है बढ़ा दिया गया है। अगर आप लोग अभी तक इसके लिए ऑनलाइन आवेदन नहीं किए हैं तो जल्दी से आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर दीजिए, या फिर अगर आपने इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर दिया है और अभी तक अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट नहीं किया है, आपके फॉर्म में किसी प्रकार की त्रुटि है, गलती है, बैंक अकाउंट नंबर गलत हो गया, कुछ भी अगर आपके फॉर्म में गलती है तो आपके पास एक महीने का समय है, आप लोग जो फिर से यानी कि सुधार करके जो है फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है, कोई भी आपके फॉर्म में गलती उनको कैसे सुधार करना है, सभी का हमने अलग से एक एक वीडियो बना दिया है। अगर आपको ये वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिए आप सिंपली क्या करेंगे, आप हमारे चैनल पर आएंगे, उसके लिए आप यहाँ पर यूट्यूब पर आप सर्च करें India Study Learn, कुछ इस प्रकार आपके सामने खुल करके आ जाएगा। और यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, प्ले लिस्ट वाला देख पा रहे हैं, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो हमने यहाँ पर जो सभी का अलग अलग वीडियो बना करके जो है प्ले लिस्ट बना दिया है। यहाँ पर देख पा रहे हैं कि नेशनल scholarship वाला ऑप्शन आ रहा है, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। जिस भी आपका यानी कि कोई भी आपका प्रॉब्लम है, देखिए मन में कंफ्यूजन है, पैसा कब मिलेगा, मेरा एरर बता रहा है, बोनाफाइड कैसे अपलोड करेंगे, क्या कॉलेज जमा करना होगा फॉर्म को, जो भी कंफ्यूजन आप यहाँ पर ये वाले वीडियो देख सकते हैं। ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरेंगे, मेट्रिक-इंटर वाला यहाँ से देख सकते हैं। हमने सभी वीडियो के यहाँ पर जो है कवर किया, देख पा रहे हैं फॉर्म को कैसे सुधार करना, एडिट करना, फाइनल सबमिट होने के बाद भी कुछ भी गलती है तो आप उनके यहाँ पर जो सुधार कर सकते हैं, ये वाला आप वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पर nsp से रिलेटेड आपको बहुत सारे वीडियोस देखने को मिल जाएंगे।
बोनाफाइड सर्टिफिकेट कैसे मिलेगा, no scheme problem आता है, बहुत सारे छात्र बोलते हैं कि सर हमारा no scheme अवेलेबल बता रहा है, तो आप उनको यहाँ पर कैसे ठीक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बहुत सारे वीडियोस देखने को मिल जाएंगे nsp से रिलेटेड। तो इस तरीके से आप लोग देख पा रहे हैं, यानी कि डेट को बढ़ा दिया गया है। आप लोगों के पास एक महीने का समय है, अगर आपने आवेदन नहीं किया है तो जल्दी से आप यहाँ पर जो ऑनलाइन आवेदन कर दीजिए, या फिर आप अगर आपके फॉर्म में किसी प्रकार की गलती है, त्रुटि है, तो आप इसके लिए जल्दी से सुधार करके जो है फाइनल सबमिट कर दीजिए। तो इस तरीके से आप लोगों तक एक छोटा सा update देना था। I hope हमने आपको समझाने की पूरी कोशिश की है। अगर आपको ये वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक करें, जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उन लोगों को भी इसके बारे में मालूम चल सके।